तो अगले वीडियो में आप सभी को स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे Vivo V9 से कैसे आप ऑसम pictures निकाल सकते हैं। ऑलरेडी मैंने ऐसे बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, अगर आप हमारे चैनल को नए हैं तो ज़रूर SUBSCRIBE करके बने रहिए। तो ये है Vivo V9। Already इसका मैं unboxing and first boot and first impressions video बना चुका हूँ, आप देख सकते हैं। तो मैं मोबाइल इसको टेस्ट कर रहा हूँ बहुत दिनों से और बहुत सारे ऐसे अच्छे फीचर्स हैं, इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं। तो चलिए देखते हैं कि Vivo V9 से आप कैसे अच्छे pictures निकाल सकते हैं। तो ये है Vivo V9 का कैमरा इंटरफेस, जैसे कि आप देख सकते हैं ढेर सारे फीचर्स हैं। तो वन बाय वन हम देखते जाएंगे। The most important thing है कि जब भी आप कोई लैंडस्केप pictures ऐसे खींचते हो तो लैंडस्केप pictures में फोकस और डिटेल्स ज़्यादा आना चाहिए, वो आपको ध्यान में रखना है। तो उसके लिए यहाँ पर फोर स्क्वायर मोड है, एक बार टैप करेंगे ऐसा तो अल्ट्रा एच डी दिया है, तो आप अल्ट्रा एच डी से अराउंड थर्टी मेगापिक्सल का pictures ले सकते हैं। लेकिन ये ध्यान में रखना है कि आपको बिल्कुल शेक नहीं करना है कैमरा को। तो कैसे नहीं शेक करें, तो आप वेरी स्टेबल से ऐसे कैमरा को पकड़े, तो उसके बाद आप जस्ट एक बार ऐसे टैप करेंगे तो प्रोसेस होगा, वो फ्यू सेकेंड्स लगेगा प्रोसेस होने के लिए, क्योंकि इतना बड़ा फाइल लार्ज साइज़ है। तो देखिए अभी फोकस होकर अल्ट्रा एच डी पिक्चर आपको बहुत ही शार्प pictures मिलेंगे। तो उसके बाद नेक्स्ट हम देखेंगे, देखिए यहाँ पर अल्ट्रा एच डी है तो वो निकालने के लिए जस्ट क्रॉस मार्क है, एक बार ऐसे टैप करना है आपको। तो अभी देखिए यहाँ पर टेक फ़ोटो मोड पे है, तो यानी कि सब डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स रहेगा। जस्ट आप एक बार कहीं चाहिए फोकस आपको तो वहाँ से एक बार ऐसे टैप करेंगे और पिक्चर ऐसे लेंगे तो वहाँ पर फोकस होके वो कैप्चर होगा। तो यहाँ पर है लाइव फ़ोटो। मान लीजिए कुछ मोशन है pictures में, आप छोटा सा क्लिप बनाना चाहते हैं तो ये लाइव फ़ोटो को ऑन कर सकते हैं। तो ये वाला है बोके मोड। देखिए पोर्ट्रेट बोके, अगर सिर्फ पोर्ट्रेट pictures निकाल रहे हैं तो आप सॉफ्टवेयर के इम्प्लीमेंटेशन द्वारा यहाँ पर एफ फोर पॉइंट ज़ीरो ऐसे जो भी अपर्चर है आप बिल्कुल चेंज करके तो सॉफ्ट ब्लर या फिर सारे बैकग्राउंड में जो भी है वो फोकस आना चाहिए, तो आप ऐसे चेंज करके pictures को निकाल सकते हैं। मैं आपको अच्छी तरह से वहाँ डिटेल में बाद में हम लोकेशन चेंज करेंगे तो वहाँ पर आपको बताऊंगा। नेक्स्ट है एच डी आर मोड। जैसे कि आपको पता है कि H D R off on auto है, तो अगर आप ऑन करके लेंगे तो हाई डायनामिक रेंज, यानी जब भी कोई क्लाउड्स या फिर सीन में डिटेल कम रह जाते हैं तो आपको डायनामिक रेंज यानी एक्सपोजर ठीक करने के लिए, कॉम्पेंसेट करने के लिए आपको एच डी आर से ले सकते हैं। तो सारे फ्रेम में जो भी पिक्चर है वो आपको अच्छी तरह से ब्राइट लिट होके आपको इमेजेस मिलेंगे। तो ये है एच डी आर। नेक्स्ट है देखिए यहाँ पर फ्लैश का सिंबल है, तो मैनुअली आप ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं या फिर ऑटो भी रख सकते हैं। अगर फोर्सेबली ऑन करेंगे तो हमेशा फ्लैश ऑन होकर ही आपको pictures कैप्चर होगा। तो नेक्स्ट यहाँ पर देखिए फिल्टर्स है, ढेर सारे ऑटो फिल्टर्स जो कि हम यूजुअली अप्लाई करते हैं, तो वही फिल्टर्स आपको यहाँ पर मिलेंगे।
तो ऐसे आप स्क्रॉल करते जाएंगे तो लाइव आपको दिखेगा कि pictures कैसे आते हैं, तो उसी तरह से आप pictures ले सकते हैं। अगर नन करना है तो फर्स्ट पहला वाला सेलेक्ट कीजिए तो वो चला जाएगा। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स और कुछ ऐसे है। यहाँ पर देखिए सेटिंग्स आप एक बार टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा off three seconds ten seconds timer. ये वीवो में सेपरेट से एक्चुअली camera settings नहीं दिए है, आपको रेजोल्यूशन चेंज करने के लिए नहीं आएगा। वही एक डिसएडवांटेज डिसअपॉइंटिंग थिंग लगा मुझे। अगर कुछ आपका रेजोल्यूशन यहाँ पर चेंज करने आता तो बहुत ही अच्छा रहता। मान लीजिए अगर आप इंस्टाग्राम शेयर करने के लिए pictures लेना चाहते हैं तो स्क्वायर है, स्क्वायर मोड पर आप जाकर एक बार टैप कर देंगे क्लिक, तो देखिए इंस्टेंटली आपको स्क्वायर pictures मिलेगा, तो आप डायरेक्टली शेयर कर सकते हैं सोशल मीडिया पर। तो नेक्स्ट है देखिए यहाँ पर टच है, वॉइस है, तो वॉइस रिलेटेड एक्टिविटी यानी कि वॉइस से आप फ़ोटोज़ को क्लिक कर सकते हैं या फिर टच करके भी क्लिक कर सकते हैं, इसको ऑन कर सकते हैं। या फिर अपने फिंगरप्रिंट को आप यूज़ करके कोई भी फिंगर हो वो फिंगरप्रिंट के द्वारा शटर बटन जैसे एक्ट करेगा। देखिए इंस्टेंटली फ़ोटो क्लिक हुआ, तो ऐसे भी आप यूज़ कर सकते हैं इसको। नेक्स्ट है देखिए यहाँ पर watermark, time watermark and model watermark, इसको बिल्कुल कस्टमाइज़ नहीं कर सकते आप, जो भी यहाँ पर है वहीं आएगा, एक टाइम आएगा या फिर मॉडल Vivo V9 का मॉडल का वाटरमार्क आएगा, अपना जो भी है कस्टमाइज़ करके आप बदल नहीं सकते इसको। नेक्स्ट है साउंड, तो शटर स्पीड, जो शटर हम क्लिक करते हैं बटन उसको अगर साउंड चाहिए तो ऑफ या फिर ऑन, तो ये दो मोड है। नेक्स्ट जियोग्राफिक लोकेशंस है, यानी कि मान लीजिए अगर आपको बताना है कि मैंने पिक्चर यहाँ पर लिया था तो आप जियोग्राफिक लोकेशन को बिल्कुल ऑन करके पिक्चर को ले सकते हैं, तब ये लोकेशन भी टैग होगा, आप शेयर करते वक्त ऑटोमेटिकली आपका लोकेशन भी शेयर करेगा। नेक्स्ट है फ्रेमिंग लाइंस, देखिए ग्रिड वाला फ्रेमिंग लाइंस है, आप इसको भी कस्टमाइज़ नहीं कर सकते हैं। ढेर सारे ऐसे सेटिंग्स देना चाहिए था वो मिसिंग है, इतना भी ठीक से इम्प्लीमेंटेशन नहीं किया है Vivo V9 में, तो होपफुली वो सॉफ्टवेयर अपडेट देते वक्त अच्छी तरह से इम्प्लीमेंट करेंगे। तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ पर टेक फ़ोटो में मिलेगा, जो कि डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स है, आप बिल्कुल इतना कस्टमाइज़ नहीं कर सकते हैं। तो कस्टमाइज़ करने के लिए आपको ऐसे स्वाइप करते जाएंगे तो प्रोफेशनल मोड करके है, तो देखिए अभी प्रोफेशनल मोड पर जाएंगे हम, तो यहाँ पर आपको डिटेल से सेटिंग्स चेंज करने के लिए मिलेगा। तो सबसे पहला हम यहाँ पर गौर करेंगे, देखिए ये है इलेक्ट्रॉनिक लेवल कहते हैं हम इसको, यानी आपका हॉरिजन लेवल ठीक है या फिर क्रॉस है देखने के लिए आपको यहाँ से सेट करना पड़ेगा। तो हमेशा इस चीज़ को ऑन रखिए ताकि आपको अच्छी तरह से पिक्चर अच्छे कॉम्पोजिशन में मिलेंगे। तो अभी हम थोड़ा लोकेशन चेंज करेंगे और मैं आपको वहाँ से बताऊंगा। तो अभी थोड़ा डिफरेंट सीन पर पहुँचे हैं हम। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं फ्लावर्स है, तो फ्रांगीपानी फ्लावर्स। तो देखिए प्रोफेशनल मोड पर है अभी, मैं डिटेल्स आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कौन से कौन से सेटिंग कैसे रखना है आपको। फॉर एग्जांपल मान लीजिए अगर अभी बहुत डार्क सिचुएशन में है तो आप आईएसओ जाकर मैनुअली सेट कर सकते हैं इसको। तो आपको यहाँ पर देखिए लाइव से आपको नहीं बता रहा है आईएसओ चेंज करते वक्त, लेकिन शटर स्पीड को दिखाएगा वो। फॉर एग्जांपल मैं अभी 800 आईएसओ को रख के कैप्चर करता हूँ तो देखते हैं कि कैसे पिक्चर आएगा वो। तो देखिए मैनुअली 800 आईएसओ को आपको बैकग्राउंड टोटली ब्लैक बना के बहुत सारा, तो आपको बिल्कुल जो भी सब्जेक्ट है, जो भी ऑब्जेक्ट है, वो आपको अच्छी तरह से फोकस में आया है। तो ऐसे आप मैनुअली सेट करके चेंज कर सकते हैं। यूजुअली आईएसओ नंबर आप ऑटो पर ही छोड़ दीजिए, क्योंकि ज़्यादा अगर नंबर रखेंगे तो नॉइसी pictures मिलेगा आपको। तो आईएसओ बेहतर होगा कि आप ऑटो पर छोड़ दीजिए। अभी वो बताएगा कि डिपेंडिंग ऑन द सीन कैसे ऑटोमेटिकली नंबर चेंज होता है। देखिए 108 आईएसओ में अभी कैप्चर होगा, 118 ISO, depending on the light and situation ऐसे। तो नेक्स्ट है शटर स्पीड। जैसे कि आपको पता है फास्ट मूविंग ऑब्जेक्ट्स है अगर, तो आपको ज़्यादा नंबर रखना है, यानी one by thousand, one by two thousand, one by three thousand ऐसे सेकेंड्स को। अगर आप स्लो मूवमेंट्स चाहते हैं, मोशन लाना चाहते हैं पिक्चर में, फॉर एग्जांपल वाटर का, वाटरफॉल्स का मोशन लाना चाहते हैं, तो शटर नंबर को आपको बिल्कुल लो रखना चाहिए। देखिए यहाँ पर अराउंड 15-16 सेकेंड्स तक उन्होंने शटर स्पीड का दिया है। जैसे ही मैं ऐसे चेंज करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि लाइव व्यू फाइंडर में कैसे चेंज होता है और पिक्चर कैसे आता है। तो ऐसे आप शटर स्पीड को रख सकते हैं या फिर ऐसे जाके फिर ऑटो सेट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है वाइट बैलेंस। मान लीजिए अगर आप इंडोर सिचुएशन में है और ठीक से कलर नहीं आ रहा है, कलर डिस्प्ले ठीक से नहीं हो रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, मैनुअली ऐसे वाइट बैलेंस को चेंज कर सकते हैं। तो फिर कस्टमाइज़ करके आपको नंबर चेंज करने के लिए बिल्कुल ऑप्शन नहीं दिया है, तो आपको ऑटो ही रखना पड़ेगा। तो नेक्स्ट है ऑटो फोकस। मैनुअली आप फॉर एग्जांपल अभी जैसे फ्लावर्स ही है यहाँ, तो फ्लावर्स कैप्चर करने के लिए क्लोजेस्ट डिस्टेंस अगर लेना चाहते हैं तो ऐसे मैनुअली फोकस करके आप ऐसे pictures को कैप्चर करें। तो होपफुली ये ट्यूटोरियल आपको अच्छा लगेगा। देखिए यहाँ पर लाइव आपको अगर हिस्टोग्राम रिलेटेड पता है तो हिस्टोग्राम भी आप देख सकते हैं लाइव, कौन से साइड ब्राइटर है, कौन से साइड डार्कर है। तो इमेज में डार्क कितना है और ब्राइट कितना है, इसके आधार पर आप ठीक से एक्सपोज करके pictures को कैप्चर कर सकते हैं। तो इतने सारे प्रोफेशनल मोड में pictures का जो भी सेटिंग्स है मैंने दिखाया है। होपफुली ये ट्यूटोरियल आपको अच्छा लगेगा। अगर है तो लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब करके ज़रूर हमारे चैनल पर बने रहिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों, टेक केयर अपना, बाय बाय।